अज मैं आपके विशेश मक्सद से मिल रहा हूँ, क्योंकि मैं जो महसूस करता हूँ इतना अगरिज भी, और साथ आप भी करते होंगे, कि देश में क्या हो रहा है, देश कि दिशा में जा रहा है, कोई नहीं जानता है, कि दिशा में जाएगा किसी को नहीं मालूम, ये अप्रोच डेमोकर्शी के अंदर किसी पार्टी गवर्मेंट हो उंच इतनी के जा सकती है। उन लोगों को जो चाते हैं। सतम बेठे वे हैं। मैंने टाइप मांगा था डाइटर एड़ी से, डाइटर सीबिये से, और चेर्मेंट सीबिडिटी से। जब राउल गांदी जी को यहां पर पचार गंटे पूस्तार करी गई। पहले दिनी टाइप मांगा मैंने शुर्फ जब शुरू आत होई थी, तो मैंके उचीत नहीं है, मैं जाके मिलू उन से। और पूरे देश को घर है, CBI पर, Income Tax Department पर, और ED पर भी, जो अपने कानून का काम करें। यह प्रीमेर एजेंशी हैं देश की है। यह जुडिशी के इंपोर्टेंस है, जुडिशी के मामलों म क्राइम के अंदर तीनों एजेंशी की इंपोर्टेंस है, इंपोर्टेंस है, इंपोर्टेंस खतम होगी, क्रेडिबिल्टी कम होगी, तो नुक्सान किसको है, देश को है, क्यों बनी एजेंशी है, एजेंशी जिस मक्सद से बनी है, वो मक्सद पूरा होगा, तब देश का हिट होगा अगर क्रेडिबिल्टिक का मुझा की एजन्शियों की जो आज CBA के हो चुकी है पहले हर CBA के नाम देता था कोई गटना दुर गटना होती थी राजियों में तो कहते CBA को इनको एक वादी दे दीजी कि औरा थाथ CBA का था अब सिफ्ट हो गए एडी पर हो गया है इडी का काम है फाइंचल इस्रेगुलर्टी के ओपर काले करना सुप्रिम कोट के सुनना ही हो रही है वहां जल्दी फैंस लावना चाहिए जो अधिकार दे दिये गए सब्सक्राइब को एरेश करने के अटेज करने के कुर्गी करने के उटके बहुत चल रही है जान तक मेरेको नोलेज है वह फैसले जल्दी होना चाहिए उटसे बहुत बड़ा नुक्सान हो रहा है लोग हरेश हो रहे है देज के अंदर त्यूब पहले इंडिस लिज अब पॉटिशन में गुषने लग गई है सब देकर महाराज के अंदर देख लिए दिली में देख लेजिए जाजी में देख लेजिए जाने चुनावाते हैं एडि पहले पहुंचती है यह जो मैंने उस तो टाइम मांगा था तीनों से मैं मिलना चाहता हूं आप शाग कर कि मैं इक राजी का मोख्यमति भी हूं सारे पांच करोड की जनता से ज्यादा तो पर है चारे पांच कर तो साथ करोड़ के लगबड आवादी है उनको रिपरेजिंट करता हूं मैं आगे बताना चाहता हूं आप एजिंची की क्रिडिबिटी नीचे जा रहे हैं दो नहीं जानी चाहिए है हम चाहते हैं कि आपकी विश्वश्वसिंता बनाई रहे बलकि आगे और बढ़े हम आपके साथ नहां है जैसे रिशंपनेटी हो रही है, करश्ड़ुरूरु वर्या है, क्राइम हो रहे है, आप कड़ी से कड़ी कार्वेक करो, तत्काल करो, जेल बेजो, अटेश करो परपापर्टीर हम सागत करें जाब को, पर जिस पेकार दे आप इसारों पर उपड़ के दवाब पर यह साब याईर पुरा तेश देख रहा है तो गाओं तो भी चाज़ाँने लगई गाओं के अंतर भी कि यह क्या हो रहा है गाओं में चाज़ाँने लगई है अब तो कहीं हिए कि एड़ी वाले खुदी राकर कर है हम आदे गेंट बाद आने वाले हैं आप रहा देख लिए अपना आपको यह इस्तदी बन गई है जो मेरे बाद रिपोर्ट आ रही है जो बाते चलती रहती है तो यह उचीत नहीं है मैं इस मुक्रे इस मन्ट से फिर में कहना चाहूंगा तीनों एजेंशियों के जाइओ कारी तन सब्सक्राइब कर आते हैं था कर दो इसके अब कर देच के लिए। इनका कमिट्मेंट देश के प्रति होना चाहिए और किसी का प्रति होना चाहिए इन में तर सवाना चाहिए मना करना का मना करना है कि हम दबाद में गाम ने करेंगे, अब निस्पक्स काम करेंगा हम दो, अब जो इस्तथी बन गजी देश में, वो उसी प्रगावे बन गजी है, जेते हैं आम देखों देखा होगा, और मैंने आंक्रे देखे हैं, कि दथ साल लगा चासन था, यूपे का, आंक्रे से आपके बार होगे कोई नए आंक्रे नहीं है, 112 बार शिफ शापे दाले गए थी, आप तो बहुत सीने लोग बैठे हैं, और अब जो है, नो साल लगभा हो गए, तीन हजार दस शापे डाले गए हैं, कहां तो दथ साल में 112 का नो साल के अंदर तीन हजार दस शापे, चा इसका मतलब जैनुए छापे डाले गए थी, 90% अब है, सिर्फ आर्ट तो एट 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 एट, टिपल एट, आर्ट एट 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 ही जगए, चारचीट पेस हुई है, मतलब तो आप छोच सकते हैं, इतना बड़ा जो आपको अंतर महसुत हो रहा है, वो चिंता जनक है, इसका मतलब है कि तीन हजार चापे डाले गए हैं, उन में क्या बीती होगी, जिन को आप आर्ट सो के लगबग आप वहां पे चार तीज पेस कर पाएगों, जिब चापे डाल दी आपने, नो नो साल हो गए, चार तीज पेस क्यों नहीं कर दाप, तो ये मैं इस र आजर नाजर रखके कि करना चाहूंगा एजेंशियों को, पूरे देश की भावना है जो मैं बोल रहा हूं, क्यूंकि मैं भी अगबार पढ़ता हूं, शोचल मीडिया देखता हूं, टीवी देखता हूं, और आजकल तो प्लेटफॉर्म पे डिस्कुशन आते हैं आप लो आप मेरी बाद मागी कद्र करना मैं समयता हूं, उमीद करता हूं कद्र करोंगे, देश बेबर्स है, मनिपुर में जो रहा है, पुरा मुल्क का एक भिस्ता है वो, अभिन अंग है हम कहते थी, वो अभिन अंग है तो उसकी तरफ कोई जहान दे रहा है क्या, पुरा देश बेबर्स है, और प्रदाम मंदरी को फुर्चत नहीं है, एक दी जाने के लिए माप, एक दी जाने के लिए, इत्ती बड़ी गटना हो जाए, वो मैं एक्प्रेन नी करूंगा, आप सबको मानूब को, सियम ने क्या का, मिले ने क्या क्वाशन पुजे, सबको मानूब आपक से मैं मेरे मोमेंटो औक्षिन करता हूँ, सुर्णामी के अंदर या गुजात भुकम के अंदर या कौल के काईगी लिए लिट के अंदर, तो जो मोमेंटो मेंटो में थे, सियम को हम औक्षिन करके पैसा बेज देते हैं, जो मैंने कश्मी भुकम के अंदर इकट अगना सू किया पिनिक आर्टिकल पड़ा मनें उसमें लिखा था कि पुरा देश कहता है हिंदुस्तान की कश्मीर अभारा अभिन अंग है अब जब गुजाद बुगंब आया था तब तो लाकों हाथ खड़े थे मदद के लिए वो हाथ नजर नहीं आते हमें मनिपूर दूर है जड़ आज बाधित भावना वह यहां दो पून्चती नहीं है मीड़ तक भी नहीं पुर्च धूर है मीड नहीं गाइब करने तो आप सूछ सकते हैं कि जाओ गांदी बाहर बार मोधी जी का अड़ा नजी का नाम कू लेते हैं मनिपूर नाम क्यू लेते हैं क्या एक वीपक्सर कि अधिकार नहीं है कि वो अपनी बात करें तो उसको रस्पंज करें मुझा बचा देजिए मिजद के बहुत नंबर था हो गए राजनीती में कोई भी गटना दुर गटना हो वीपक्स बोलेगा उटका धर्म को बोगतना चाहिए उसी डेमो के ने मर्बूत होती है तो क्या स होता बचका उसको रस्पंड करें कुछ भी करो रस्पंड राजी गवांजी वक्त में एक बार मीड़े को लेकर एक फैंतला हो गया था है आपना बार उठा ही राजी गवांजी वापस बोले लिया ये डेमो के सी है अब तो ना वो मिलते हैं प्रामंदीर आप से ना आप इस्यू बना बाते हो आप लोगों के कसूर नहीं क्योंकि मीड़ा के मालिक जो है उनको भी इंकम लेक्स एड़ी और सीबे कड़ा रहता है मुले कहते हैं संकोचनी में तो बार-बार कहता हूं कि वो नाराज भी होते होंगे मालिक लोग पर में कहते हूं चूपता नहीं तो आप गुकर तंक है आपकी आदी करदी मैं आपको बढगा नियुका पता रहा हूं दिल की पिड़ा पता रहूं आपको खाली पिड़ा पता रहूं निकाल दिया गए लोगों को दिखा देया गया आप लोग भी टांसरफोस्टिंग गरते हैं तरह हमारे भी सहि कारते हो होती है आपकी विराजियों में काम करने PhD लोग Пेन आना लोगों है तरह कौ़े खिरशी नहीं है क्यों ऐफा कि मैं बढ़ेके हैं बात करते करते है मैं जो कहला था कि मैंने का फ़ी में मिलने आना जातु हम आपसे मैंने शुरुआ से करी थी और वो शुरुआ मेरी महीं लगए इम्मीडिट एपन में आगे मेरे पास में मुझे बड़ी खुशी होई कियो में जागे मने बात कहूंगा ओपर मीडियो को भी कह दिया भी में जा रहा हूं सीवी डाइटर्मन ने इंकमदे डाइटर्मन थे और सीवी डाइटर्मन ने जैसे मिने मीडियो कहा फटा फट फ़न आगे नहीं अभी आपाने यूत ने बूद मिलेंगा आपकर के अभी तो में इंतिजा करांगो अभी तो आया नहीं है कब आएंगे मुझे पता नहीं आएंगे मैं चाय पिड़ूँगा उन्टे गप्सप करूँगा बताओंगा कि मैं क्या फिल करता हूं तो कहने के बताओं यह है कि आज मेरे शिर्व आपको इसले अब हमारे राष्ता में संजीवनी है एक एजम देरों आपको संजीवनी नाम का एक गोटाला बहुत बड़ा राष्तान होगा दो जेलों बैठे गए गरिन शेखावत का जो नाम है कंदे मंतरी वो उसमें सामेल है आरोपी है उन्होंने मेरे खिलाब डिवेंट केस का रखा दिली वो अलग बात है तो मैं पूर्द है जाता हूं हमारी एसोजी ने एफ आई यू जो हता है फानिजर मिनिस्ट्री के अंदर फानिजर इलेगूरटी उनिट उनको पचार बात ट्रेवान किये लिखे बेजा वह आप हमारी इमदाद करो क्योंकि फानिजर का ट्रांजिक्शन विदेश के अंदर भी है इसका वही कार्वें ने करी एक बात जि इडी जो है यह इडी के इस पर्फेट बनता है फानिजर रांजिक्शन है वह इडी नहीं कुछ रही है वह नहीं कुछ रही है तो यह जो इस्टति बढ़ रही है देश के अंदर मैं सबनता हूँ अ मोदिजर एक ग्यांब लेक्लासिक्तल देश के अन्दर देख बूलते हैं तो देश सुंता हूँ प्रणामं त divस आ अच्छा बोलते हैं बोलने करा जानते हैं तो मैंने शुना बोपाल के अंदर जाके मत्रें बोले थे वह एंचीपी को लेकर अजीद पावार को लेकर के बोले थे किसी तरसी हजाय कोड़ के करदे पताने के करप्सन के चार्ज लगा दिन उनको उपर दो दिन बाद ही एंचीपी के एक धड़ा मिल जाता है सरकार के अंदर और क्लाशिकल एजेंबल में इसलिए का आपको उनको पोर्ट्फोलिय देते जाता है पौर्ट्फोलियो उनका नाम Baltiden प्रदी के अधिमे पर्टफोलियो आप शोच सकते हैं on manage portfolio देने के क्या महनम उनको युल्ज आप आरोब लगा चैती इसके इतने इंवल आपके बारे मेरे से ज़ाधा होंगे कि आरोब लगते हैं आप जोइन कर लिजिए विजेपी को तो आप वासिंग मसीन से बिल्कूल बिल्कूल जोल जाते हैं आप लोग फुरे देश के अंदर हो रहा है तो ये जो मैं समझता हूँ कि जनता विस्ताश अजिंशिव बना रहे ये मेरे चिंता ये है इसने में समझता कियों बोड़ा हूँ आम जनता विस्ताश इन एजिंशिव बना रहना चाहिए आम जनता विस्ताश जुडिशिव बना रहना चाहिए तभी लोग तंतरक बच्छे एगा देश के अंदर ये मेरा मानिना है और मैंने कह दिया आपको कि जो मुडल कोड़ों करने लगा है उसके बाद में भी आप च्छापमार करवा रहे हो तो आप उनको पक्स कर रहे हो इन्डिया को आप जाना चाहिए जो वो कलेक्टर एस्पी को बदर सकता है उनको डाउट भी होता भी यह एस्पी करेक्टर जो है एंगुलेटी वाले हैं यह इन्होंने काम ढंग्शनी किया है तो आप चबर पई अभी यह कोई हत्या तो किसे की नहीं वो भग जाएगा हत्यारा फाजिश एकुलेटीज है आज दुकर पकले नो उनको वापशा करें पहुत जाएगा कर लीजी यह बात थी बाकी तो आपको मैं समझ सकता हूँ कि सुनिया गांदी जी को जाओ जी को खड़गे साब को मतलब इतने गिरावट आगे इस देश के अंदर पक्षच में कि समन्ज को थे कोय जामाने के अदर जब इंडरा जीराजी गांदी थे और वास्पेटी थे और आज आज दिंको फरेक आ गया इतने ही करता हूँ हते थे और उसके बारी थी तब === हो रेभाने समन्द होते थे अमिज साजी, वो भीपश को दुस्मन समझते हैं, उत्रगा के दवार कर रहे हैं, पुरा देश देख रहा है, वक्त आने पर रहा सबक शिखाएगा, इस्त्रमनी पाएंगे, मेरा मानना है, वक्त आने पर, क्योंकि जंता के रोबस्ट कॉपमेंचे देश के अंदर एक्स्ट झाल झाल